तो ख़वातीन व हज़रात आदाब, मेरा नाम Manu Sikandar Dhingra है और मैं आपको Waris Shah की Heer के किस्से का एक छोटा सा हिस्सा सुनाने वाला हूँ। तो वो पंजाब जो कि अब पाकिस्तान में है, वहाँ एक दरिया बहता है चिनाब, जो कि इतना इतना फैला हुआ है, इतना फैला फैला हुआ है कि उसके एक किनारे से दूसरा किनारा दिखाई नहीं देता। उस दरिया के एक तरफ है झंग, जहाँ की रहने वाली थी Heer, और एक तरफ है तख्त हज़ारा, जहाँ का रहने वाला था Ranjha. तो रांझे की के बाप मौजू चौधरी की मौत के बाद रांझे की भाभियाँ उसे ताना देती हैं कि तू अगर सच में गबरू जवान है, बहुत खूबसूरत है, तो जा सियालों की Heer को ब्याह के ले। तो Ranjha ये ताना बहुत वक्त से सुनता आ रहा था, लेकिन ये ताना वो बर्दाश्त नहीं कर पाता है और अगली ही सुबह सर पर कंबल की ओट लेता है, बांसुरी हाथ में लेता है और जुतियाँ बुक्कल में डालता है और तख्त हज़ारे को छोड़ Heer को लेने निकल पड़ता है। तो अब उसे झंग पहुंचने के लिए वो दरिया पार करना था, तो उसके लिए वो एक मल्लाह है जिसका नाम है लुड्ढन, उसकी एक बड़ी सी नाव है, इसके पास पैसे नहीं है तो बड़ी खुशामद वगैरह करके वो किश्ती पर चढ़ने के लिए कामयाब हो जाता है। अब पीरों के पीर ख्वाजा गरीब नवाज और कुतुबुद्दीन के शागिर्द बाबा फरीद से अकीदत रखने वाले Waris Shah कुछ यूं फरमाते कि जैसे ही Ranjha किश्ती पे चढ़ा, उसे यूं लगा कि जैसे रब ने बंदे के सारे गुनाह माफ करके उसके लिए जन्नत के दरवाजे दोबारा खोल दिए। वो जैसे ही किश्ती में आगे बढ़ा, उसकी नज़र किश्ती के बीचों बीच पड़े एक बहुत खूबसूरत पलंग पर पड़ी, जो चारों तरफ से रेशमी पर्दों से ढका था, जिस पर मखमल का गद्दा लगा था, जो कि पुलकारी की चादर से सजा था, गोतकिया मुशक की महक से भरा था। Ranjha किश्ती में बैठना चाहता था तो मुसाफिरों ने उसे रोका और कहा कि ये पलंग बादशाह सियालों की शहजादी मेहर चूचक की बेटी Heer का है, जिससे शाह परियां भी पनाह मांगती हैं, जो मखमल के कपड़े में लिपटी कस्तूरी सी है, इसलिए किसी गैर का इस पर बैठना मुनासिब नहीं है। तो Ranjha एक तरफ बैठ जाता है। अब मुसाफिर उसका हाल चाल लेने लगते हैं। अब जब शाम होती है तो कश्ती दरिया के दूसरी तरफ पहुंचती है, तो रांझे को नींद का झोंका आ जाता है और वो नींद की बेहोशी में ही उस पलंग पर गहरी नींद सो जाता है। और उधर जब ये बात Heer को पता चलती है कि एक अजनबी उसकी सेज पर सोता है, तो वो अपनी सात सहेलियों को साथ लेकर वहाँ पहुँचती है। तो गुस्से में अजनबी गुस्से में Heer की छब ऐसी लग रही थी, ऐसी लग रही थी, ऐसी लग रही थी कि मत्थे चमकदा हुस्न महताब दा जी।
खूनी चूड़ियां रत ज्यूं चन गिरदे, सुर्ख रंग ज्यूं रंग शहाब दा जी। नैन नरगिसी मिर्ग ममोलड़े दे, गल्ला ठहकियां फुल गुलाब दा जी। भवां वांड कमान लाहौर दे सन, कोई हुस्न ना अंत हिसाब दा जी, कोई हुस्न ना अंत हिसाब दा। तो Heer गुस्से में दौड़ी दौड़ी अपनी सहेलियों के साथ वहां पहुंचती है और एक अजनबी को अपनी सेज पर खर्राटे मारता हुआ सोते देख उसके तो तन बदन में आग लग जाती। वो एक छड़ी उठाती है और Ranjha को मारने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन इससे पहले कि वो उसे मारती, उसकी नज़र उसकी शक्ल पर पड़ती है और बस वहीं ठगी सी खड़ी रह जाती है। ऐसी मनमोहनी सूरत उसने पहले कभी ना देखी। हाथ की छड़ी हवा में रुकी थी कि तभी Ranjha की भी आंख खुल गई। उसने Heer की सूरत को देखा और देखते ही कहा, वाह साजन। Heer हंस के ते मेहरबान हुई। उसने भी ऐसा खूबसूरत हुस्न पहले कभी ना देखा था। होठ सुर्ख याकूत ज्यूं लल चमकन, ठोडी सिव विलायती सार विचों, नक अलिफ हुसैनी दा पिपला सी, जुल्फ नाक खजाने दी बार विचों, दंद चंबे दी लड़ी के हंस मोती, दाने निकले हुस्न अनार विचों, लिखी चीन कश्मीर तस्वीर जट्टी, कद सरू वहशत गुलजार विचों, कद सरू वहशत गुलजार विचों। दोनों की आंख मिली तो उनकी दुनिया ही बदल गई, सारी कायनात ठहर गई और तकदीर खामोशी से अपना काम कर गई। प्यार की धीमी आंच पहले चमक बनी, फिर कसक और लम्हों में मोहब्बत बन गई। पहली नज़र का प्यार ऐसा होता है, इतना शदीद होता है, इतना अजीब होता है, दोनों में से किसी को पता ना था। ये मीठे तीर का जख्म था जो दोनों दिलों पर एक साथ लगा था और उनकी दुनिया बदल गया था। बाग की तितलियां, चिड़ियां, पेड़ों की पत्तियां, फूलों की पंखुड़ियां, आम के पेड़ों की भोर और सरसों के फूल पीले पड़कर दोनों को तकने लगे। लेकिन ये दोनों सारे आलम से बेपरवाह, प्यार की बारिश से सराबोर, इश्क के जादू से भाव विभोर, बस एक दूसरे को तकते गए, तकते गए, तकते गए। Heer को लगा कि वो संभल ना सकी तो गिर जाएगी, तो पलंग की दूसरी तरफ बैठ गई, लेकिन नज़र Ranjha पर से नहीं हटी। हाथ की छड़ी हवा में रुकी थी, Ranjha ने छड़ी हाथ से ले ली, लेकिन निगाहें Heer की निगाहों से वैसे ही जड़ी थी। Waris Shah जनैना दा दाव लगे, Waris Shah जनैना दा दाव लगे, कोई बचे ना जुए दी हार विचों, कोई बचे ना जुए दी हार विचों। इश्क तीर ने दोनों पर ऐसा कारी कारीवार किया कि दोनों ने उसी वक्त अपनी मोहब्बत का इजहार किया और तमाम जिंदगी प्यार निभाने का इकरार किया। तो Ranjha बोला, साडे नाल जे तोड़ निभाउणी है, सच्चा देखा कौल करार हीरे। तो Heer बोली, मैनू बावले दी सो Ranjha वे, मरे माओ जे तुथी मुख मोड़ा, ख्वाजा खिज्र ते बैठ के कसम खादी, तुद बाज ना नैन ना अंग जोड़ा। तो Ranjha बोला, सच आखना ही हुणे आख मैनू, सच आखना ही हुणे आख मैनू, एहो सच ते झूठ दा वेलड़ा ई, ताबिश्क दी झेलनी बड़ी औखी, ताबिश्क दी झेलनी बड़ी औखी, इश्क गुरु ते सब जग चेलड़ाई, इश्क गुरु ते सब जग चेलड़ाई, इश्क गुरु ते सब जग चेलड़ाई। बहुत बहुत शुक्रिया Nishast का, बहुत बहुत शुक्रिया।